कुबेर की शादी में गनेश कुबेर एक घमंडी और लालची देवता थे जो अपने द्वारा एक त्रित की गई अपार संपत्ती के लिए जाने जाते थे. एक बार, उन्होंने कई मेहमानों को एक शादी की दावत में आमंत्रित किया. भगवान शिव और देवी पार्वती ने गनेश को भेजा जिन्होंने घमंडी कुबेर को सबक सिखाने का फैसला किया. उन्होंने दावत में मौझूद सारा खाना जल्दी से खा लिया और दूसरे मेहमानों के लिए कुछ भी नहीं छोड़ा. फिर उन्होंने फनीच, बर्तन और यहां तक की कुबेर की संपत्ती भी खाली. कुबेर शिव की मदद के लिए कैलाश परवत पर भागे. भगवान शिव ने उन्हें विनम्रता पूर्वक गनेश को एक कतोरी अनाज देने की सलाह दी. गनेश की भूख आखिरकार मिख गई. कुबेर को पता चला कि उनका इतना लाल्ची और घमंडी होना गलत था. सीख, घमंडी और लाल्ची होना अच्छा नहीं है. जो आपके पास है, उसमें खुश रहें.